जहीं दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी इस नई वीडियो में दोस्तों आज का टॉपिक काफी इंपॉटन और इंटरेस्टिंग होने वाला है आज के वीडियो में हम बात करने वाले टी ओडी टूर आफ ड्यूटी के बारे में अब आप सभी को पता है कि इंडियन आम ड्यूटी को रोल आउट कर दिया गया है अब आप सभी को पता है कि आपका नेवी डवल ए ए एससर फिर आपका एरफोर्स एक्सबाइ ग्रूप फिर आपका जो आर्मी की कई सारी भरती रैलिया है कई सालों से रुकी हुई थी लगवक्त दो साल तो आर्मी का बरती का रै ड्यूटी को भी बताया जा रहा है तो अब फाइनली गवर्मेंट ने इसकी फाइनली रोल आउट कर दी है मतलब अब इससे वेकेंसी आना स्टार्ट हो जाएगा टूर आप ड्यूटी से अभी मैं आपको इसके बारे में डेटेल जनकारी देने वाला हूं कि इससे क्या-क अभी आपको दिखाने वाला हूं कि अभी आपके स्क्रीन पे इंडियन एक्स्प्रेस का न्यूज आ रहा होगा आप अपने स्क्रीन पे देख पारेंगे ये इंडियन एक्स्प्रेस का न्यूज टूर आफ ड्यूटी रेकूट्मेंट रिलीज और रेकुरिट आफ्टर फ लोग armed forces में आना जाते हैं जो लोग इंडियन armed forces में सब करना चाते हैं उनको 3 years की complete service Indian defense forces में देनी होगी और उस 3 years के बाद उनको retire कर दिया जाएगा और वे दूसरे जो corporate world हैं जो business का world है और जो जिसी field में अपना career बनाना चाते हैं वो field में जाएगे बट उनको 3 years के लिए Indian army में आना होगा ये पहले इसका proposal रखा गया था लेकिन इसका proposal जो पिछले साल रखा गया था इसको अब cancel कर दिया गया है अब इसके बदले में इसको 3 years से 4 years में convert कर दिया गया है और एक चीज़ और पहले जो 3 years के लिए आने वाला था ये सिर्फ army में आने वाला था starting में लेकिन अब army में ही नहीं बलकि आपका air force, navy और army तीनों force में आने वाला है तो अब देखिए मैं जो 4 years का जो training और ये complete आपका service होने वाला है 4 years को 2 part में divide कर दिया गया है सबसे पहले आपका six month उसके बाद आपका three and half years six month की आपकी training होने वाली है training में आपका जितना सारा खर्चा होगा सारा खर्चा आपका government दोरा उठाया जाएगा जितने सारे expenses लगेंगे आपके training पे, आपके dress पे आप जो भी हो accommodation, fooding सारा खर्चा आपका सरकार उठाने वाली है जब आप six month की training complete कर लेंगे तो आपको Indian Army, Indian Navy या फिर Indian Air Force में commission कर लिया जाएगा three and half years के लिए, मतलब three and half years के लिए आपको Indian Defense Force में commission कर लिया जाएगा और इस three and half years के लिए आपका salary होने वाला है जो आपका training, आपका posting सारा बिल्कुल बाकी Army के officers, बाकी Army के जवांस के type ही होने वाला इसमें आपको कोई discrimination कोई अलग आपको देखने को नहीं मिलेगा सारा allowances, salaries इसके अलाबा posting फिर जो जो allowances मिलते हैं सारा आपको same होने वाला है बस यहां पे आपको एक बात ध्यान में रखना है कि three and half years का ही service होने वाला है अब क्या यह सिर्फ Army में होगा तो यह सिर्फ Army में ही नहीं बलकि Air Force, Navy और Army तीनों में होने वाला है और जो आपका अभी Navy AA और SSR की जो vacancy रुकी हुई है और X, Y group का जो result रुका हुआ है और जो Army की भरतियां रुकी हुए है यह तीनों जो rallies और exams जो रुकी हुए है यह exams सिर्फ Tour of Duty को implement को लेकर ही रुके हुए है जैसे ही Tour of Duty implement हो जाता है तो आपका AA, SSR, X, Y group या फिर Army के भरति की जो news है Army के भरति के जो new-new notification है new-new vacancy है वो आना आपके official site बे start हो जाएगा सारे तमाम doubt को आपको इसी वीडियो के मादम से इसी चैनल के मादम से time to time मिलता रहाएगा जैसे ही कोई notification आती है कर लेंगे Indian Defense Forces में तो आपको retire कर दिया जाएगा और retire करने के बाद एक मन्त का time दिया जाएगा उस एक मन्त में उन सारे जो soldiers होंगे उन सारे soldiers को एक बाद फिर से test किया जाएगा और उन सारे में से 25% of them को permanent commission के लिए Indian Army में भरति कर लिया जाएगा और जो बाकी 75% करेंगे बाकी 75% को फिर जो भी आपको काम करना है जिस भी corporate world में जाना है या फिर जो भी आपको बिन्दस समालना है मतलब आपको कोई दूसरे occupation को ढूंड लेना है बस इंडिया नामी में मातर 25% को ही permanent commission मिलेगा अब देखिए इससे क्या फाइदे हैं और इससे क्या नुकसान है इससे इसको मैं आगे बढ़ने से पहले एक बात और पताना चाता हूँ कि यह जो new vacancy आने वाली है टूर अफ ड्यूटी की और यह जो new proposal new roll out किया गया है यह roll out अभी फिलहाल सिर्फ soldier entry के लिए ही किया गया है मतलब जो navy double है और SSR में sailor बनेंगे या फिर air force x by group में जो airman बनेंगे और जो navy में जो army में जो जवान बनेंगे तो in entry में ही सिर्फ अभी tour of duty को roll out किया गया है अभी इसके दौरा कोई roll out नहीं किया गया है यह जानकारी अभी आपको अपने दिमाग में बैठा लेना है बट ऐसा लग रहा है कि आगे आने वाले समय में within next year it will be implemented for the officer card also so you have to be very much prepared for that अब देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि इससे क्या फाइदा होगा क्या नुक्सान होगा तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगो कि इससे क्या benefit होगा तो सबसे पहला जो benefit होने वाला है कि more and more candidates more and more people will get chance to serve the nation being in uniform क्योंकि जब door of duty के तोरे वेकेंजी आगी तो बहुत सारे लोग को एक साथ recruit कर लिया जाएगा four years के लिए और इसमें से जो रेकूट हैं इनमें से मात्र 25% को ही permanent commission के लिए फिर से recruit किया जाएगा आर्मी में वो भी merit के basis पे selection के basis पे और इससे जो इंडियन army बोल रही है इंडियन आर्मी यही बोल रहा है कि इससे हम जो number of candidate जो number of aspirants हैं उनकी संख्या बढ़ जाएगी और उनका recruitment काफी जादा number में होने वाला है तो यह आपका first benefit है और जो second benefit है second benefit यही है कि सरकार को इससे जो pension उनको देना पड़ता है salary देना पड़ता है इसमें कमी आ जाएगी जिससे जो इंडिया के defense forces यह modernization पे focus करना start कर देगी साथ-साथ modernization के साथ-साथ जो हमारा आत्मिरवर भारत का जो goal है ताकि जो जितने सारे defense के equipments हैं बलकि आपका aircraft career हो बलकि आपका frigates, warships, fighter aircrafts, helicopters, tanks, guns, rifles जो उसको हम खुद इंडिया में manufacture करें तो इस पे हम ज़्यादा expenses कर पाएंगे यह दो आपका main advantage सरकार के तरफ से बोला रहा है अब देखिए मैं आपको पताने वाला है कि इसका commission के लिए recruit कर लिए जाएगा लेकिन जो 75% बचेंगे उनका तो future अभी secure नहीं है क्या उनको private life में, क्या उनको public life में, क्या उनको कहीं business में success मिलेगा इसको कोई guarantee नहीं है तो बस यही है एक नुक्सान जो की सारे aspirants, जितने सारे candidates जो लोग tour of duty के अपलाई करेंगे, उनमें four and half, मतलब three and half years plus six month की service देने के बाद आपको इस तरह की कुछ समस्याई जहलने पड़ेगी कि आपको ऐसा fix नहीं है कि चार साल आप आर्मी में service देंगे उसके बाद आपको public flight में आने के बाद आपको नौकरी fix हो जाएगी, कहें पर आपको नौकरी लग जाएगी, ऐसा कोई कहें पर fix नहीं है तो यह एक main disadvantage बताया आप जा रहा है, बट फिलहाल ऐसा माना जा रहा है कि जो tour of duty है, इसकी vacancy नेक्स्ट मन से आना स्टार्ट हो जाएगी, नेक्स्ट मन से आपका इंडियन नेवी, डबल ऐससर, एरफोर्स, एक्सबाइ ग्रूप और आर्मे की बरते की rally की notification आना स्टार्ट हो जाएगी और ये rally tour of duty के ताहद ही आएगी, जिसकी roll out already कर दी गई है, और ऐसा माना जा रहा है कि अच्छे सारे candidate, बहुत सारे candidate, काफी number of candidate को इसके ताहद रेक्रूट किया जाएगा, जिससे more and more aspirants, more and more candidate will get a chance to serve in the Indian armed forces being as a uniformed personal and they will feel right for that. अब आपको इसके लिए पता होना चाहिए कि जो एक country of Israel है, इसराइल में एक ऐसा India में कि आपको minimum, अगर आप इसराइल के नागरिक हैं, तो minimum आपको three years military में serve करना ही करना है, आप three years के बाद military को छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर आप इसराइल के citizen हैं, तो उस case में आपको minimum three year of service Israel forces को देना पड़ेगा, तो मैं भी उसी को ध्यान में रखते हुए कि जो इंडिया में है, patriotism की भावना होने चाहिए, nationalism की भावना होने चाहिए, बस उसी को ध्यान में रखते हुए, इस type का tour of duty, जो अगनिपत योजना है, इसका roll out कर दिया गया है, आसा करता हूँ, आ लेकर इंतजार करें, उनको ये वीडियो शेयर करें, ताकि उनको कुछ आडिया लगे कि हाँ, इसका बैकेंजिक कब आने वाला है, तो अब मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तिल देन, थैंक्यू, जैहिन